हेलो दोस्तों स्वागत है आपके चनल पे दोस्तों आज हम बात करते हैं मोटर अलग अलग टैट की हमारी मसीनों में जो होता है उसको हम पहचाने चैनल आपको सब्सक्राइब आपके सामने जी रख दिया तो अब कैसे पहचाने हैं इसके पहले हम ने आपको बहुत सब्सक्राइब बहुत सारी टोपिक्स कबड है जिसमें कैसे काम करता है, 1234, 36, 36, 328 वारिश कंट्रोलर का वार इरिंग ड्रीक्ता वार दियाग्राम विल्डियंग का वारियंग ड्राइग्राम और भी इस टॉपिक पे आपको छोटा से वीडियो मतलब कोशीज करोंगा जल्द से जल्दी खदर खुने का आपको देखते ही कोई पूछे यह कौन सा मोटर है या फिर आपकी जरुवत के हिसाब से कौन सा मोटर है तो फट से पहचान सकें तो पहला मोटर जो होता है कंपाउंड मो मोटर में यह स्किल दोनों जगा पर आपको कम पाउंड मोटर यूज करने का रिजन क्या है यह तो बाकिहों से थोड़े सब्सक्राइब परमीं से थोड़े सब्सक्राइब और इनका स्टार्टिंग भौत highly होता है अ कहनले के हैं शुरुवात में ही बहुत तक्त लगा सकत है और कुछ अलग टैप जैसे इंडेक्शन मोटर जो आपके घर में पंखा लगा रहता है स्टार्टिंग में उसकी इतनी कैपेसिटी नहीं हो दे को चला पाए तो इसके लिए इसको मोटर यहां लगा जाता था कि आप डिरेक्ट पावर दें और वह पूरा तकत से पंप को घुमाना शुरू कर दें तो उसको लिए अब आपको देखे सबसे पहला सब चीज में यहीं बोलूँगा उसमें का इडेंटिफिकेशन सीट लगा रहता सभी मोटरों में उसको पढ़िएगा तो भी आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो जागा बहुत बार वह लिखाने रहता यह कंपाउंड मोंटर है कि नहीं यह कं देहान रख्येगा इसमें और ब्रश ओर ब्लस और माइनस आपको कारवन परस होगा इसेальным हम और तौम पर इंसमें रहे अ अब हम लोग बढ़ते हैं आगे सेप्रेटली एक्साइटेड डीसी मोटर थोड़ा से एक और चीज़ बाद है कॉमपाउन मोटर को चलाएगा कौन सा कंट्रोल एक तो यह डायरेक्ट नहीं चल सकता आपको डायरेक्ट पावर में लागाएगा बैटरी में चलेगा जैसे चलाने के लिए चलों यह डार्ता है आपको बारा सेप्रहबर कर लिए चलाकन टॉले न्य हटो जीन हो्ता है इसके लिए आपको समझना पड़ेंगा कि सब्रेटली एकसाइटेड डीसी ओकर का मतलब केस्ज़में हैं तो मैं डियाग्राम बढ़ते कि कोई भी फिल्ड वाइंडिंग हुआ माले यह फिल्ड है बीच में से हार में चल जाए यह दिवाइडिंग है ठीक है यहां पर कारवन बरस लगा है नीचे भी वाइडिंग है तो कंपाउंड मोटर में क्या होगा यह सिरीज रहेगा और इसस यहां सुनिकर जाएगा ऐसे स्रीज रहता है कंपाउंड मोटर में सब्सक्राइब करने का मतलब है कि दोनों फिल्ड वैंडिंग और आर्मिचर वैंडिंग दोनों अलग अलग पावर उसको देना है एक एक ही जगह से ने कि वायर लिया और ठाके दोनों में देया है सानी स सेपरिटल एक्साइटड डीसी मोटर में आपको दोनों वायर दोनों पावर आपको अलग दोने शकुझ मानि यह फिल्ड बाइंडिंग है इसके दो वायर निकले और सपोज मानिए कि यह वाला आर्मिचर वाइंडिंग है इसमें जो कारवन ब्रस लगा है दो इसके दे दो निकल गए समझे यहां पर एप फॉन लिखा रहेगा चार पावर रॉप करेंगा आपको जब इसका प्रफोड कम है तो इसका जानकारी के लिए आपको बदादू इसका भी बहुत हाई होता है लेकिन इसमें क्या है नेक फाइदा कि आपको और नहीं हो सकता है कि आपको घुटर नहीं चले हैं नहीं कि इस से ज्यादा चाहते हैं लेकिन आपको ये से ज्यादा से जादा पांचहँजार पचास पिम हर फंचहजार तीस पूर्म में तीजल केले लगा हिसे लिगा तो इसके लिए stairs लगा रह요 एक किमी से कम चले इसमें जितना इंपूट देंगे उससे ज्यादा या कम चलेगा यह इसमें भी थोड़ा बहुत है लगी बहुत कम डिफरेंस पैदा करेगा आज इतना चलाना चाहिए अनलग भग उतने पर चलेगा ठीक है अब हम लोग आते हैं इसके पहले आपको सेप्रेटलिए कुन सा है बारेंस सेंफटर ऐसको चला सकते हैं बारत इतालिस दिए बारत जालिस जिस पर आपको सेपेक्स लिखा रहेंगा शैने कंट्रों से आपको यह बड़ा मोटर क्सेप्स की इसको बादवी है सब्सक्राइब अब हम लोग आते हैं BLDC मोटर समझे कि ऐसे पहचाने कि इसको पहचाने में बाद वरी तो पहचाने में कि इसमें चार आउटपुट रहेगा एक अब हम लोग आते हैं BLDC मोटर पे और इसमें कारवन ब्रस रहेगा अब आते हैं BLDC मोटर का पूरा नाम होता है ब्रस लेस डी सी मोटर ज्यान दीजेगा नाम ब्रस लेस डी सी मोटर मतलब क्या है ब्रस लेस मतलब इसमें है कि ब्रस रहे गए मोरस चैनल के उसको दोते व्रस लेस यह धुद यह दो नहीं चलना वाला घर में आगर गरॉटर दो characteristics सब्सक्राइब तो इसका रेजन यह है कि इसमें कार्बन निकाल के आपको डायरेक्ट चलाया जाता है कंट्रोलर के अब बुकतल है कि कार्बन निकाल देना तो चलेगा सही बात तो इसको कशल निकाल कर निचला रहा है तो ठीक है इसमें तीन करेट्शन रहेगा तीन पावर कनेक्शन रहें सब्सक्राइब तो रहेगा। अलग से आपको स्पीट सेंसर भी इसमें रहेगा। सपर को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब इस बिद्र यह इतना चीज रहें तो समझेंक वह उग दीशी मोटर है अब यह बोला जए बी है जैसे इसको बेरी का स्प्लाइट शेगा तो किसी वीडियो में कवर कुणब इसमें इसम समी तब तक मेंट नहीं होगा तो उसी तरह से इसमें भी होता है कमुटेटर में क्या है देखे इसको बोलते हैं ठीक है और ये जो एरिया है ये देख रहे है ये पितल का एरिया ये वाला कम्मुटेटर है commutator जिस पे brush घिसता है जिस पे brush चलता उसको commutator बोलते हैं ये commutator में कभी भी ध्यान दिजेगा तो आप पो slot रहेगा ध्यान से देखे एक commutator खतम होगा फिर दूसरा शुरू होगा ये commutator है ना slot अलग-अलग slot है तो slot रहता है slot इसलिए रहता है कि carbon brush यदि एक point पे supply दे देखे तो होगा क्या इसके सामने बला ये बला देखे इसमें तीन इसमें तीन फिल्ट है ने इसमें तीन winding है तो तीन commutator होगा ध्यान दिजेगा एक एक दो तीन तीन winding है है ना तीन वैंड इससे दिखाता हूँ एक दो तीन सलोट का मतलब क्या इसमें हमको supply देना तो ये दो commutator काम करेगा जैसे ये armature घूम गया जरा सा तो फिर क्या है कि दूसरे दो में supply जाने लगा फिर जरा स armature घूम गया फिर तीसरे दो में supply जाने लगा तो कि ये बना कि आपको power ये इसमें magnetic field जाएगा तो ये चोड़ेगा ही नहीं जैसे ये घूम जाएगा तो ये घूम जाएगा फिर इसका यहां जैसे घूम आते है आपका जो कार्मा जाएगा तो कंवान और से घूम के poop यहां पर आ जाएगा फिर ज़िल ये घूम के आ जाएगा षफिर इस तो जैसे तो पहले का जो power करता है यहीं काम है कि poorer और जो करने के साथ अग़ने को अगले बन जो फिट है अगला जो आर्मेचर उसको मगनेटाइज करना उसका काम है कमूटेटर होता है इस प्रोसेस को करते हैं कमूटेशन इस प्रोसेस को बोलता है कमूटेशन प्रोसेस it's a translucent process a समझे रहे तोได acredita में क्या होता है कि एक एरिया से लेकर दूसरे एरिया में मतलब एक एरिया से लेके दूसरे हिरी में सप्लाइ जिना को कम्मूटेशन प्रोसेस बोलते हैं तो उसी की हिसाब से मोटर चलता है लेकिन अब हम बात देखें इस पी डिटेल में मैं नहीं जाओं कभी और कभर कर दूँगा सब्सक्राइं यह में का का कम्मूटेशन प्रोसेस होगा किया है कर देनेक दिने की पवेंदिग का पॉर काट के दूसरी में देना को इसके लिए एसके लिए स्पेस्टल बी यली सी कंट्रॉलर होता है ऐसे पर कंमुटेशन प्रोसेस करता और है समझें आप इसमें कमूटेशन प्रसेस कैसे होता यू वी डबलू है इस उसमें बैंडिंग भी ऐसे जाएगा थी आप सब्सक्राइब यह दोनों बैंडिंग में पावर दिया हुआ सब्सक्राइब करता है कि मोटर कितना घूम है जैसे यह सब्सक्राइब करता है जैसे यह मोटर घूम गया इसमें चीज है अब यह वाला जो चीज है आपको यह सब्सक्राइब कर रहा है तो उसको कैसे पता चलाएगा उसको बताने के लिए सब्सक्राइब करता है जैसे यह घूम गया इतना अब दूसरे को दो सब्सक्राइब यह घूम गया तो आप क्या करेगा इसको पावर काट के इसको देगा फिर बोलेगा फिर भाई सब्सक्राइब फिर भी गुम गया तो इसको पावर काट के इसको देते गाता ऐसे घूमाते रहेगा गुमाते रहेगा उभी डबलु डबलु यू सब्सक्राइब करने का कैसे पता जलेगा सब्सक्राइब करता है आपके रोटर का तो उसके बाद आपको इसमें चला यह इस तरह से होता है क्योंकि क्योंकि पता ही चल रहा है कि किस समय किस फिल्ड में पावर देना हो सकता हुँ ज्यादा अलग टाइम में दे रहा हुआ जब कि ना खूमना का विगत का इनकोडर का दो फेज रहता है फेज यह फेज भी यह दि दोनों फेज खराव होगा तो मोटर में पावर तो जागा लेकिन घूमेंगें क्योंकि वह पावर अगले अगले को ट्रांसपर्ण कर रहे हैं यह खीच के बैठा है क्योंकि जब चॉलनी होगा तो बताकर नियुक्त भूम गया तो दुसरे फिल्ट में दो पावर तो यह आगा पावर चालू करके बैठा रहे ही इसमें आपको बीज इसी मोटर में पांडिंग रहता है अर्मेचर बाइंडिंग नहीं रहत एक अलग topic एक अलग में हम कवर करेंगे कमोटेशन प्रॉसस कैसे होता है क्या होता और क्यों होता है यह ब्ली से मोटर में अलग से आपको पहता है एक आपने कवर कर लेते हैं कि हम लोग एरेक्टरिक फोर्कलिप का सारा मोटर को कवर कर लिए यह एक चौथा लाइन अटम मैंने लिखा है डीजल फोर्कलिप में जो स्टार्टर मोटर लग रहा था है इंजिन पर स्टार्ट करने के लिए उस मोटर को हम लोग स्रीज मोटर करते हैं स्रीज मोटर समझ गए स्रीज मोतर क्या होता यह समझे आप सिर्ज मोटर को पहणाने के कैसे व बान रहा वज तो पहले होता क्या है स्रीज मोटर दुनिया के इक लौटा ऐसा मोटर की सिधा सिंपल वास हम समझगे मोटर केbox टॉरलत हो एक और दूसरा जांपलं देखा हु सब्सक्राइब गुंब्ष लगती है इसको तो साधी परता हुश को ताट इसलिह हमने बोला साधे कर दोर्ट को थी खुमा तिस नहीं यह सरीज मो2 है सल्च। लिए सबसे ज्यादा हाइं बहुता है यह सब्सक्रहएं डिन सब्सक्राइब हम देक है इस बांट्रोल आउट्पुट नहीं देता ऑफ पावर आप पाँच जार आप पर चलाना हो सकता यह तो आपको वह एक्सिनेंट होने के चांसे तो आपको डीसी स्रीज मोटर में क्या होता है बहुत हाई होने के करा इसका खराबी कि आए यह आप इसको ज्यादा देर टैक नहीं कर सकते एक बार चला दिया लेकिन ज्यादा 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 आपको कि नहीं तो समझें जल जाएगा कियोंकि ज़्यादा स्टार्टिंग कार्थ है इसकाट ज़्यादा कर्ण लगता है ज़्यादा कर्णट लेगा है। तो पूरा लेने के कारण उसका अपना बाइंटिंग बाइंटिंग भी जल जाता है इस यादर देर इसको चला नहीं सकते हैं लेकिन इसको इंजिन स्टार्ट करने के लिए यूज किया जाते हैं बहुत तक लगाने होती है उसको इसको एपूरा तकत से इसको गुमना नहीं गुमत हैं तो इसलिए प्रमोटर यूज की आ जाता है तरो इसलिए डिसी मौटर में भी आपको दो धार रहते हैं प्लास वर माइनस इसमें बी कारबन बिर्श रहेंगे जैसे आपको एक कमपॉल्ड मॉडर है इसी टाल का अब बुलेगा पहल लेकिन हमने तो देखा इसमें तीन बाहर रता है आपको जो इंजिन में स्टर्टेंग अस्टर मोटर लगा ता तीन वार तो तीसरा व्यरता वह स्टेसल फंक्शन के लिए एक रहाता प्लस माइर हीमें रहता है बोटी में माइर हो थ प्लस र लगा जाता है इसको इसको चलाएंगे तो चलेगा लेकिन इसका फंक्शन क्या है इसका गियर रहता है इसको अंदर भाहर भी करता और अंदर बाहर करना काम है प्लस इसी में पावर देते तो जैसे कॉंटेक्टर में पावर दिया तो अंदर बाहर करना है दूसरा काम एक तरह का कॉंटेक्टर आउन होगा तो यह मोटर को चाल को रहेगा तो चोटा सील मोटर की बात करेंगे तो सिर्फ वही बाइर किना जाई पर दिय corresponds प्लस माइनस और तीसरा जो है तीसरा चोटा सा जो है सोले नौइड क्वाइल का भाइल ठीक है इतना ही रहता है किसी अलग-अलग टॉपिक आप कमेंट करके बताना का आपको कौन समयने बहुत सारी शीज़े बता है यह बिल्टीसरा मोटरों में मोटर को हेजुद्स कैसे होता है अगर तरीके सेोजिन अब करनाना चाहिए ठीक है दोस्तों अभी बहुत लंबा वीडियो गया मैंने सोचा नहीं था कितना लंबा होने वले हैं मैं बताने लगता तो पूरा बता दे तो मैं कोई तैयारी करके नहीं आता है जो मेरे पास दिमाग में आता है और जो मैं टॉपिक खड़ा हो गया सोच लिए आपको डिट